नमस्कार दोस्तों, CSF Basing YouTube चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों, GST में बहुत important judgment आई है यदि company को bank loan या फिर limit sanction करने के लिए director personal guarantee देता है तो उस case में इस service के उपर भी GST pay करना होगा company को दोस्तों, यदि company का director personal bank guarantee देता है कि company को loan या फिर limit sanction की जाए तो उस case में GST कैसे बे किया जाएगा कि इस case में director को loan का कुछ specified percentage चार्ज करना होगा company से या फिर वो अपनी discussion पे कुछ भी amount चार्ज कर सकता है company से क्योंकि इसके उपर तो company को पूरा input as credit मिल जाना है क्योंकि ये in the course और further as a business service यूज हो रही है तो इसके लिए जो ruling है वो दी गई है दोस्तो GST at के अंतरगत यदि को director company को को कोई service देता है तो वो related person माना जाता है और related person यदि company को कोई भी service देता है भले ही उसके लिए कोई consideration charge नहीं कर रहा है फिर भी उसे GST at के अंतरगत supply माना जाता है तो दोस्तों इस case में ruling दी गई कि इस case में इस service के उपर RCM के अंतरगत GST pay किया जाएगा company के दवारा और इस case में जो valuation की जाएगी वो rule 28 के calling की जाएगी rule 28 GST at का ये कहता है कि यदि distinct person ये later person के बीच में कोई transactions होती है तो इस case में value of supply जो है open market value होती है यदि open market value available नहीं है तो इस case में like kind and quality के जो goods होती है उनके जो value होती है उसके according value आपको निकाल के उसके उपर GST चार्ज करना है तो दोस्तों इस ruling बहुत important है क्योंकि इसके दोरा में पता चलता है कि किस वरकार की जो director service है उसके उपर आपको RCM के इंतरिगत GST पे करना होता है दोस्तों चैनल के memory judgment को refer कर सकते हैं community time में उमीद करते हैं आपके लिए है news useful लगी पर like करें और share करें ताकि सभी लोगों ते के जानकारी पहुंच पाए और वो GST की compliance कर पाएं रेगलर GST और टेक्स अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें टेलिग्राइम एप CS Updacing टेक्सिल पर जोईन कर सकते हैं थाके आप GST और income desk के रेगलर अपडेट अपने मुबाइल पर ही फ्राप्त कर सकें